अयोध्या में रुधोली नगर के मंगल बाजार में शेत्रिय विधायक रामचंद्री यादव सहे महानगर अध्यक्ष अभिशेक मिश्रा का सम्मान समारो आयोजित क्या गया सम्मान समारो को संबोधित करते हुए पदमश्री महमद शरीफ ने कहा कि अब तक मैं लावारिशों के खिद्मत करता था आज मेरी खिद्मत के लिए देश के प्रधानमंत्री खड़े हैं उन्होंने कहा कि 27 वर्षों में 3000 हिंदूों वे 5000 मुस्लिमों के अंतियोष्टी की थी और ठोकरे खा रहा था विधायक रामशंद्री यादव ने कहा कि सिर्फ लिखने से कोई समाथ सेवी नहीं बनता इसके लिए काम करके साबित करना पड़ता है चेर्मेन धर्मेंदर प्रताप सिंग तिल्लू ने कहा कि पदमश्री से नवाजे जाने के बाद शरीफ चचा ने पुन्यकारियों के जरिये जिले का नाम देश के पटल पर ले जाने का काम किया है अब तक मैं लावासों के खिद्मत करता था आज मेरी खिद्मत करने के लिए पर्धान मंतरी खड़े हो गए तरीफ तुम आप तीम नहीं ना हम तुमारे हैं हम तुमारे हैं 27 बरस से तीन हजार हिंडूों को दो धाय हजार मिसलमानों को किया और ठोकरे खा रहा था मेरा बच्चा चला गया मैतीन था कुछ दहीं था आज पर्धान मंतरी ने पूरा जोज दिया है कि हम तुमारे हैं और कोई तुमारा नहीं ना देखिए हमारा एक बच्चा था उसका नाम मुहमद रईस था उसको हमने पाल पाल के इत्ता बड़ा किया था और वो जवान हो गया था मुझको बड़ा सहारा था कि ये बच्चा भामारा हम आए पोधा बना है अब हमको कुछ खिला है मैं पंचर दोड के सड़क को पर भी लगी थी प्रकाब गन्साना इंचाज एक महने बाद लेकर आया उसने का इबुसर्ट पचानते हो उसने का घहां पचानते ये मुहमद सरीफ समास से मुहमद सरीफ की लड़की लड़के के है वह पंचर बनाता जब मैंने देखा मैं पागल हो गया मैं सुल्तान पूर मैंने अपने लाल को देखा कि वो मेरा लाल है मैंने एक पागल की तरह घुमता रहा फिर मैंने सोच लिया है कि फैजाबाद में ना कोई हिंदू है ना मुसल्मान मैंने कसम खा लिया है कि किसी की लाज को फेकने ना देंगे